जैन दोस्तों क्या हाल है तो आज की वीडियो में हमारे पास है वाई टेक्नो पोवा फाइफ प्रो फाइफ जी और यह अलग सा बोक्स है जिस पर लाइट है जल रही है क्यों वह अभी आपको पता लग जाएगा हाला कि इसको जब ऑपन करते हैं तो अंदर जो यह वाला बो वी राम के साथ आता है फॉन तो यह अच्छी बात है कि इस रेट में आपको एट जीवी मिलता है डारेक्ट सो क्विक्ली अंबॉक्सिंग शुरू कर लगते हैं अगर हम देखते हैं बोक्स के अंदर एक सबसे पहले ट्रांस्परेंट कवर मिलता है सिम इजेक्टर पिन मि है उसी से आप गेंग कर सकते हो और प्रेंट यैसी बाहर निकलते है फों एक डिफ्रेंट लूग देता है इसका आप डजाइन देखेंगे जैसे फोंगवाट यूज करते हैं एक टेक्स्च ride एक्ट करते है 추UNG करते जो ऐसी यो ऐसे दिखाई देता है इसका जो फ्रेम और जो बैक सार्टी यानि की पॉलिकाबनेट है और साइड में जो फ्रेम अ यह फ्लाट फ्रेम दे रखा है इन्होंने और साथ में या दा बोक्स को पर यह लाइक्टे क्यों की उची गई थी इस फॉर्म के पीछे एल एटि करता है और इस light को यहां backlight effect में जाके कस्टमाइज कर सकते हैं अलग-अलग यहां पे मतलब pattern follow करवा सकते हैं incoming call के time glow करता है notification हो गया phone को start करने पे music अगर आप play करते है charging का time show करता है यह features similar है जैसे इंफनिक GT 10 pro था उसमें भी ऐसे features मिलते हैं पर यहां पर एक छोटी सी strip थी वह glow करती थी white color में यहां colorful option में कुछी shape में glow करती है यह indoor में ही ज्यादा show होता है तो design होई है सब्जेक्टी हो सकता है जैसे जिनको minimal simple look पसंद है उनको lights कम पसंद आएंगी बट जिनको cool look कुछ fancy कुछ attractive या फिर कुछ different पहचान देना फोन को अलग unique सा उनको यह attract भी करेगा बागी फोन को पर अगर आप देखेंगे न यह hole actually studio speaker के लिए है secondary noise cancellation mic नहीं दिया वो इसके अंदर इसके अलामा जितनी ज़रूरी चीज़े उस अब दे रखा जैसे ट्रिपल स्लोट है दो सीमेक मेमरी कार लग जाएगा 3.5 जैक भी है NFC का सपोर्ट है 4G प्लस यानि की केरियर ग्रिशन देखने को मिला 10 5G के बैंड है और जो हैप्टिक यानि की ट्रस सेंप्लिंग रेट है आई पेट डिस्पले तो इसमें ब्राइट निक्स का जो नंबर होता हो बहुत बड़ा नहीं होता आपको पता है हाला कि आउट्डोर में कर जाएं और 15,000 के आसपास के प्राइस के साफ से जज़ करें साथ में आई पेट डिस्पले तो ही का जाते है IPS के साफ से अब AMOLED से नहीं कर सकते इसको लेकिन अगर IPS डिस्पले के साफ से बात करें तो ठीक लगेगी और जो पर्फोर्मेंस पाट है वह यहां पर मतलब मैं कहुंगा अच्छा दे रखा है जैसे अगर आप देखेंगे यहां डैमन सिटी 6080 प्रोसेसर मिल है और साथ में Android 13 है यह हाई OS के साथ आता है जो कि सिमिलर आपको XOS के फिल कराता है बस हलका सा लुक वगारा चेंज करने की कोशिच की गए यह फीचेस वगारा सिमिलर है यह लेकि मैं नोडिस किया यहां ऊपर कोई देखने को नहीं मिला कुछ ब्लोट वेर्स एक्स्टर देखने को मिलते हैं स्लेक्टिड बाकि XOS या फिर हाई OS जोतने भी हैं भाई काफी सारे फीचर्स तो देते ही हैं लाइक डिफेंट थीम्स वाल पेपर उसके बाद स्पेशल फंक्शन में यहां पर बाकी फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं डूल अप्लिकेशन आएंगे मुझे नहीं पता हाला कि इन में सोफ्टर अपडेट बहुत जादा नहीं आते इसको अपडेट्स वगर और इंप्रूफ किया जा सकता है या फिर जो कैमरा यू आई इसको और इंप्रूफ किया जा सकता है बट यह कह सकते क्योंकि काफी सारी लोग ऐसे होते जो और अगर गेमिंग ऑप्शन की बात करें अब इस रेट में आपको 60 fps तो आप नॉर्मली फोन में देखने को नहीं मिलता यहां पर भी आपको 40 fps बीजे माई का ऑप्शन मिलेगा कैजूल गेमिंग जो करते हो आप न नॉर्मल वह आप ठीक ठाक कर लोगे एंड कॉल रिकोर और और शार्पनेस साइड फील कर आती है अगर अगर जैज करें प्राइज वगएरा केसाब से तो फोटो यहां पर डिसन ठीक मिल जाती है इन फाक्ट लाइट कंट्रोल वगएरा भी जो लो लाइट में निकल के आता है ठीक कर लेता है फोन और सेलफी फोटो की बात करें वह भी आपको ठीक देखने को मिल जाता है वीडियो रिकोडिंग यहां पर बात करें इसके फाइनल ऐसे कॉंक्लूजन पॉइंट की तो अगर आप टेक्नो के फॉन पसंद करते हो अगर आपको इसका यूई पसंद आता है इनकेस आप और वीडियो भी देख सकते हो इसके यूई इसलेटिड तो अगर वह आपको ठीक लगता है तो उस केस में आपको बाकी चीजें यहां पर चाइज की बैटरी हो चाइज का परफोर्मेंस हो यह सब बढ़िया मिल जाता देखने को कैमरा डीसंट है बहुत बुरा भी नहीं है बाकिया बताओ आपको कैसा लगा है यह फोन कोमेंट सेक्शन में एंड यह होप आपको वीडियो पसंदा है कि वीडियो पसंदा तो लाइक से सब्सक्राइब करिएगा मैं मिल तो आपसे अगली वीडियो में